नमस्कार साथियों साथियों स्वागत है पुनः आप सभी का यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि साथियों आप यहां पर देख रहे हैं, हम यहां पर केवीएस के ऑफिशियल वेबसाइट पर उपस्थित हैं और केवीएस जो केंद्रीय विद्यालय संगठन है, यहां पर अभी पीआरटी की परीक्षा हुई थी, उसको लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आपको देने जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपने अपनी आंसर की भी डाउनलोड कर लिया होगा, क्वेश्चन पेपर भी दोनों को मिलान कर लिया होगा और बेसब्री से इस समय आप लोग इंटरव्यू की तैयारी में लगे होंगे। वहीं पर आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आई थी कि जो सीटेट का अभी रिजल्ट आया, डिजी लॉकर पर आना बाकी है, लेकिन उससे पहले जो बीएड और बीटीसी का केस जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसको लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या कहा है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक नोटिस भेजा है कि जो सीटेट के लिए भेजा है कि आप सीटेट का जो ओरिजिनल रिजल्ट है वह अभी जारी ना करें, क्योंकि जो जब तक निर्णय कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक के लिए रोक लगाने को बोला है। अभी हम आपको वह भी न्यूज़ आपको दिखाएंगे, तो आप लोग यहाँ पर सीधे देख सकते हैं, यही केवीएस की क्या है आपकी वेबसाइट है, तो यहाँ से आपने क्या डाउनलोड किया होगा पूरा डिटेल। लेकिन अब आपको बता दें, आज एक और महत्वपूर्ण खबर निकल के आ रही, जब आपका जब जो बीएड है, यदि मान लेते हैं कि यदि उनका सीटेट जारी नहीं होता, लेकिन जो जारी हो चुका है उस पर भी क्या है, उस पर भी एक जो यदि बीएड की बात करें या बीटीसी की बात करें तो बीटीसी का जो प्राइमरी टीचर में प्राइमरी टीचर में एक तो कंपलसरी है, ठीक है, लेकिन दूसरा जो बीएड के लिए है, जो एनसीटीई में बदलाव हुआ था उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। लेकिन इसको लेकर बहुत ही खबर ये आ रही है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं आ जाता है तब तक तब तक रिजल्ट जारी ना किया जाए। इसको लेकर आज बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आज हम आपको देने जा रहे हैं। सबसे पहले एक बार पीडीएफ आपको दिखा देते हैं। साथियों यहाँ पर देख सकते हैं, सीटीईटी प्राइमरी लेवल का परिणाम जारी ना किया जाए हाई कोर्ट का। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा सीबीएसई को केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट का जो किस लेवल लेवल वन का क्या परिणाम जो जारी करने की बात कर रहे हैं कि उनका जो बीएड डिग्री धारक है उनका जो परिणाम जारी करने को लेकर कहा यह उचित होगा कि वह परिणाम जारी ना करें। और कोर्ट ने अपने पारित आदेश में यह भी कहा कि अगर बोर्ड ऐसा करना चाहता है तो वह इस शर्त के साथ जारी करे कि वह प्रमाण पत्र के संबंध में सुप्रीम कोर्ट में जो लंबित जो एसएलपी है उसके निर्णय के अधीन होगा, जो एसएलपी है इसके अधीन होगा। तो यही आदेश जो है वह आज प्रतीक मिश्रा एवं अन्य की याचिका पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो पूरा पूरा डिटेल आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो 28 जून के जो नोटिफिकेशन में सीटीईटी में जो प्राथमिक स्तर में बीएड धारकों को भी शामिल कर लिया गया था, इसे राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दी गई थी, लेकिन अब क्या है, अब सुप्रीम कोर्ट में मामला है तो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय जो होगा उसके अधीन हो जाएगा। जब सीटेट उसके अधीन हो जाएगा तो जाहिर सी बात है क्या जो आपका केवीएस है, केवीएस के लिए जो अभ्यर्थी बीएड किए हैं उन्होंने केवीएस का फॉर्म भरा है तो उनका भी सीटेट क्या है उसी अधीन हो जाएगा। लेकिन उसके लिए देखिए यहाँ पर डिटेल एक रजिस्ट्रेशन नंबर है, आप पूरा डिटेल देख सकते हैं। नेम ऑफ कंप्लीमेंट जो अमनप्रीत कौर जी हैं, उन्होंने छः चार दो हज़ार तेईस आज के दिन जो स्कूल एजुकेशन लिटरेसी को ए मिनिस्ट्री को ये रिसीव हुआ, जो कि केवीएस संगठन के लेकर बात की गई है, केवीएस को लेकर बात की गई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्कूल के नाम नहीं, टू कमिश्नर केंद्रीय विद्यालय संगठन के लिए बात की गई जो न्यू दिल्ली है, रिकॉर्डिंग दी एडवर्टाइजमेंट नंबर सोलह दो हज़ार बाईस post of primary teacher in KVS को बात की गई है। Respected sir, kindly be take reference of gazette notice date 28 June 2018 in the according BEd candidate by eligible for becoming primary teacher. ठीक है, इसकी बात की गई। लेकिन अभी क्या हुआ, अभी जो आपके 2012 जनवरी 2023, ठीक है, 28 जून 2018 नोटिस ऑन the date 2012 जनवरी 2023 का हो गया। लेकिन उसके साथ ही इन द एडवांटेज नंबर सोलह दो हज़ार बाईस के बी संगठन New Delhi is written that BEd candidate can fill form and participate in requirement process and the selection by dependent final judgment of final judgment जो होगा सुप्रीम कोर्ट उस पर ही डिपेंड रहेगा। ठीक है, तो जो भी रहेगा, जो पहले का है या अभी का है, वह भी प्रक्रिया आपकी सेम होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर, यहाँ पर आप सीधा देख सकते हैं अभी अंडर प्रोसेसिंग है, अभी इसका कोई निर्णय नहीं हुआ, लेकिन जो भी निर्णय होगा वह सुप्रीम कोर्ट के अधीन ही होगा। जैसा सुप्रीम कोर्ट चाहेगा कि वैसी ही तो भर्ती होगी। तो सुप्रीम कोर्ट का क्या निर्णय रहता है उसके फैसले पर अब आ गया है। तो क्या इसके आधार पर अभी केवीएस क्या रिजल्ट जारी नहीं करेगा, क्या शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट जारी नहीं करेगा, क्या होगा इसका निर्णय, तो अब जब यह जारी होगा तभी पता चलेगा। सीटीईटी में बीएड धारकों का परिणाम जारी करने पर रोक लगी है, बिल्कुल आपने एक न्यूज़ सुबह भी देख चुके हैं और वहीं पर लगातार इसको लेकर आज सुबह से चर्चा चल रही है। लेकिन वहीं पर एक खबर यह आ गई है, ठीक है, स्कूल एजुकेशन पर बात की गई, जो भी अभी एग्जाम हुआ उसको लेकर भी सीधे सीधे कहा गया है, ठीक है, तो उसको लेकर भी कहा गया है। तो जैसा कि आदेश होगा सुप्रीम कोर्ट के आद, आद, आदेश होगा तो वैसा ही रहेगा, क्योंकि जो निर्णय है वह संभवता संभावना है कि एक महीने के अंदर हो जाएगा। ठीक है, हो सकता कोई डेट अब मई की मिल जाए तो संभवतः एक महीने को हो जाए, लेकिन हो सकता वहाँ पर आपका जो रिजल्ट है अभी एक महीने हो सकता वहाँ पर डिले हो जाए। जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय होगा उसके अधीन हो सक होने की संभावना बनी हुई है, क्योंकि जब सीटेट उसके अधीन हो जाएगा तो इसका भी हो जाएगा। अब जैसे कि यूपी टेट जिन्होंने दिया है, जो उत्तर प्रदेश है, यूपी टेट की परीक्षा दी होगी, तो उन्होंने लेवल वन में बीएड को शामिल तो किया था, लेकिन सीधे सीधे नोटिस दे, दे दिया था और कहा था कि जब रिजल्ट भी आया था तब भी वहाँ पर दो पॉइंट देकर क्लियर कर दिया था कि जब हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट चाहेगा तभी हम आपके इसको वैलिड करेंगे, मान्य करेंगे, लेकिन अभी तक सर्टिफिकेट उनका जारी भी नहीं किया था। यही बात अभी सीटेट को लेकर कह दिया है कि सर्टिफिकेट जारी नहीं हो, और लेकिन जब लोग पहले से क्वालिफाइड हैं तो उनका तो सर्टिफिकेट आ चुका होगा, लेकिन वह भी क्या अब अधीन उन्हीं के हो जाएगा जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश होगा।
ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का भी इंतजार करना पड़ेगा। ये आज की खबर थी, जो भी अन्य डाटा आएगा, जो भी अन्य न्यूज आएगी तो हम आपको अवश्य प्रोवाइड कराएंगे। Thank you everyone. यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो और ऐसी ही वीडियो के लिए जुड़ते रहिए और सभी लोग एक बार चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करेंगे। Thanks for watching.